हेलो नमस्ते, मैं विंटर स्पेशल ये सब्ज़ी है जो विंटर में बहुत ही अच्छी हरे प्याज मिलते हैं। एक्चुअली विंटर में ये सब्ज़ियाँ बहुत ही अच्छी मिलती है, जिसे देखकर बहुत ही अच्छी अच्छी recipe आप बना सकते हैं, खा सकते हैं। देखिए आज मैंने हरे प्याज आलू की सब्ज़ी बनाई है जो काफ़ी लाजवाब और काफ़ी कम तेल मसाले में ये बनकर बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो इस तरह से मैंने प्याज लिए लगभग ढाई सौ ग्राम है। इसे हमने इस तरह से कट कर लेना है। हाफ़ पोर्शन जो वाइट पोर्शन उसे अलग कर लेंगे और इस तरह से हम इसे क्लीन करके कट कर लेना। अच्छे से वॉश कर लीजिए, इसमें बहुत सारे मड होते हैं तो उसे अच्छे से क्लीन कर लिया है मैंने तीन से चार बार और इस तरह से हम कट करके कर लेंगे। इस तरह से हमें बारीक कट कर लेना है। तो ये सब्ज़ी बहुत ही कम तेल मसाले में काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है। अब रोटी पराठे के साथ सर्व करें या दाल चावल के साथ खाएँ, बहुत ही मज़ा आता है। तो ज़रूर ट्राई करें, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को। तो विंटर में सब्ज़ियाँ बहुत ही अच्छी मिलती तो जितना हो सके हरी सब्ज़ियाँ खाएँ, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। तो देखिए इस तरह से नाइफ की सहायता से मैंने बारीक किस तरह से कट कर लिया, इसी तरह से सारे को हमें कट कर लेना है। इस तरह से कट करने से सब्ज़ियाँ हमारी काफ़ी अच्छे से गल जाती है और दिखने में भी बहुत ही प्यारी लगती है और काफ़ी हेल्दी recipe है, तो ज़रूर ट्राई करें। सभी खाना पसंद करेंगे तो एक बार ज़रूर बनाएं और अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। इधर मैंने सरसों के तेल में बना रही हूँ, मैंने इसमें लगभग एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें जीरा और थोड़ा सा मैंने हींग डाला है। इसे हम थोड़ी देर ऐसे रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद मैंने इसमें आठ से दस लहसुन की कली डाली है, बारीक चॉप करके। लहसुन इसका अलग फ्लेवर देता है जिससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। इसे हम थोड़ी देर कम से कम एक से दो मिनट रोस्ट कर लेंगे। दो मैंने इसमें हरी सॉरी दो इसमें मैंने लाल मिर्च डाली है, इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद मैंने इसमें तीन पटेटो कट करके डाला है, ये रॉ है, कच्चा पटेटो है, उसे मैंने कट कर लिया है। और इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे ताकि जो हमने इसमें पटेटो ऐड किया है वो अच्छे से आलू वो है वो अच्छे से पक जाए। तो इसे कम से कम आप तीन से चार मिनट के लिए इसे आप low to medium low flame पर इसे कुक कर लें ताकि अच्छे से ये धीरे धीरे सॉफ्ट हो जाए, ताकि आगे प्रोसेस जो हम करेंगे उसमें आलू थोड़ा सा हमारा ये पक जाए। ताकि देखिए हल्का से इसमें ब्राउन कलर आ गया है और थोड़ा सा ये पक भी गया है। अब इसमें हम पाउडर मसाले डालेंगे, हाफ स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून हल्दी पाउडर, या तो आप चाहे तो रेड चिली यूज कर सकते हैं, पर मैंने इसमें चिली फ्लेक्स यूज किया है, उसकी वजह से काफ़ी दरदरा ये आप चिली आप मिर्ची को कूट के भी डाल सकते हैं या चिली फ्लेक्स हो तो वो ऐड कर सकते हैं। इससे इसका फ्लेवर थोड़ा अलग आता है, बहुत ही मज़ा आता है खाने में। इधर मैंने एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिया है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करके इसे भी दो से तीन मिनट के लिए हम पका लेंगे, और ताकि हमारा जो इसमें टमाटर है वो सॉफ्ट हो जाए और आलू भी थोड़ा सा और ज़्यादा वो थोड़ा सा और कुक हो जाए। देखिए आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो चुका है और हमारा आलू भी है वो टमाटर के पानी की वजह से वो भी सॉफ्ट हो चुका है। अब जो अनियन का सफ़ेद पार्ट था, नीचे का जो उसमें पार्ट रहता है वो हम डाल देंगे।
वो डालकर हमें इसे कम से कम दो से तीन मिनट फिर से इसे हमें कुक कर लेना है। तो ये सब्ज़ियाँ बिना किसी मसाले की इतनी अच्छी बनकर तैयार होती है, मैं क्या ही बताऊँ। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो हरी सब्ज़ियाँ बहुत ही अच्छी होती है विंटर सीज़न में, एक्चुअली हरी सब्ज़ियाँ बहुत ही अच्छी आती है, तो हमें जितना हो सके खाना चाहिए क्योंकि हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। सबसे लास्ट में जो हरे प्याज के पत्ते थे वो हम ऐड करेंगे क्योंकि ये बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए कम से कम दो से तीन मिनट आप इसे भूंज लें, ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो जाएँगे। स्टार्टिंग में ये हल्का पानी छोड़ते हैं तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए आप इसे भूंज लीजिए। देखिए बिल्कुल इस तरह से तो बहुत ही जल्दी इसके पत्ते ये गल जाते हैं, आप देख सकते हैं। देखिए बस हमारी ये सब्जी देखिए बन गई है। तो इस तरह से हम कम से कम एक से दो मिनट और कुक कर लेंगे, चारों तरफ ऑयल छोड़ देता है। तो समझिए हमारी ये हरे प्याज आलू की सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे देखिए कितनी अच्छी दिख रही है, काफ़ी लाजवाब है। तो ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल आ, desi khana है ये, जिसे खाकर आपको बहुत ही मज़ा आएगा। तो आप ट्राई करें, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। तो बहुत ही कम मेरे सब्सक्राइबर हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। देखिए कितनी अच्छी बनी है। तो आप वीडियो देख रहे हैं, अच्छी लग रही है तो प्लीज़ सपोर्ट करें and thank you so much. काफ़ी हेल्दी है तो विंटर में ये सब चीज़ें ज़रूर ट्राई करें खाने के लिए। तो थैंक यू.